तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? सबसे पहले आप सभी मेरे यूट्यूब फैमिली को हैप्पी न्यू ईयर, या बोल सकते हैं आपको नए नए सा, नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों। आपका जो आने वाला साल है बहुत अच्छा जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूँ व्हाट्सएप के जो नए फीचर आए थे 2021 में, इसमें से मैं आपको 10 बेस्ट फीचर बताने वाला हूँ जो कि मुझे लगता है कि बहुत काम के फीचर हैं। हो सकता है कुछ आपको पता हो और कुछ नहीं पता हो। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया व्हाट्सएप के आपको 10 2021 के बेस्ट फीचर बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो सबसे पहला जो बेस्ट फीचर है वो है मल्टी डिवाइस लॉगिन, या फिर बोल सकते हैं लिंक का डिवाइस वाला फीचर। इसमें होता क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर व्हाट्सएप पे जाएंगे, यहाँ थ्री डॉट्स पे जाएंगे और यहाँ लिंक डिवाइस पे जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप चार डिवाइस पे अपने व्हाट्सएप को लॉगिन कर सकते हैं। और आपको ज़रूरी नहीं कि आपके मोबाइल पे नेट होना ज़रूरी है, आप बोल सकते हैं आपके मोबाइल पे नेट एक्सेस होना ज़रूरी है या मोबाइल चालू होना ज़रूरी है, तो भी आप दूसरे उस पर चला सकते हैं, जो कि बेस्ट फीचर था उस ईयर का सबसे बेस्ट फीचर जाना, जाना जाता था ये मल्टी। अगर आपको और अच्छे से समझना है लिंक का डिवाइस को कैसे यूज़ करेंगे तो उसका लिंक मैं उस वीडियो का दे दूंगा, आई बटन में जाके आप उसको समझ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का है दोस्तों। यहाँ पर अब क्या होता है, जब भी अगर आप किसी को व्हाट्सएप पे वीडियो या अपना वीडियो, वीडियो भेजते हैं या फिर स्टेटस पे लगाते हैं, वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, वीडियो को म्यूट कर सकते हैं, जो कि पहले नहीं होता था। आप चाहते हैं कि जो वीडियो आपको लगाना है उसको म्यूट करें, जैसे लाइक मैं यहाँ पर आया स्टेटस पे, यहाँ पर आया और मैंने यहाँ पर कोई सी भी अपनी एक वीडियो पे क्लिक करा। जैसे ही मैं वीडियो पे क्लिक करूँगा तो आप ऊपर देखेंगे वहाँ पर आपको एक साइन मिल जाएगा म्यूट करने का वीडियो, ताकि उसकी आपकी आवाज़ नहीं जाए। आप देखेंगे यहाँ पर मैं आपको पास में करके दिखाता हूँ, आप देख रहे होंगे यहाँ पर जो कि 0.30 सेकंड लिखा है, उसके बगल में आपको स्पीकर बना दिख रहा होगा। आपको यहाँ से उसको ऑफ कर देंगे तो अगर आप किसी को वीडियो स्टेटस पे या फिर कहीं भेजेंगे तो वहाँ पर साउंड नहीं जाने वाला, जो कि बेस्ट फीचर था ये भी। दोस्तों जो थर्ड बताने वाला हूँ वो है डिसअपियर मैसेज को लेके। अगर आप किसी भी अपनी चैट पे जाएंगे, अगर आप वहाँ जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक नया फीचर मिला था जिसका नाम है डिसअपियरिंग मैसेज करके आपको दिख रहा होगा। ये आपको एक नया फीचर मिला था जिसमें पहले क्या अगर हो गया था कि 7 दिन 90 डेज़ के लिए हो गया था कि अगर आप किसी को कोई मैसेज भेजते हैं, लाइक मैंने यहाँ 7 डेज सेलेक्ट कर दिया, 90 डेज सेलेक्ट कर दिया, उसके बाद ऑटोमेटिक वो फोटो या वीडियो या जो भी आपने मैसेज भेजा होगा ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तो ये फीचर आया था, अब उसको अपग्रेड कर दिया गया है। यहाँ पर अब 24 आवर्स के लिए भी कर दिया गया कि आप 24 घंटे भी वो मैसेज डिलीट हो जाएगा। इसमें और एक और नया अपडेट कर दिया गया। अब आपको एक नया ऑप्शन मिलने लगा है डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमर का। वहाँ जाके अगर आप डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमर को सेट कर देंगे तो हर चैट में ऑटोमेटिक ये अप्लाई हो जाएगा, लाइक ग्रुप में या कोई भी होगी नई चैट में ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा, जो कि वाला फीचर भी बहुत बेस्ट फीचर था। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ बताने वाला हूँ वो बहुत ही शानदार फीचर था, वो था व्यू वंस को लेके। अगर आप किसी को फोटो या वीडियो भेजना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि बस वो सिर्फ एक बार देखे, उसके बाद वो वीडियो फोटो उसको नहीं दिखे, तो आप यहाँ पर उसका ऑप्शन का यूज़ करके भेज सकते थे, जो कि लेटेस्ट ऑप्शन में आया था। अब यहाँ पर मैं आपके सामने एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये लाइक मैंने अपनी एक यहाँ पर फोटो को सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक नया ऑप्शन दिख रहा होगा, साइड के बगल में वन बना हुआ। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे तो वो आपको यहाँ पर जैसे ही आप उस पर क्लिक कर देंगे तो वो वहाँ पर अप्लाई हो जाएगा और आपको बता भी देगा। अगर आप पहली टाइम फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो आपको बता देगा send photo and video that can only be you word one. और अगर आप इसको ओके करेंगे, यहाँ से जब सेंड करेंगे तो वो अलग ही लेआउट में आपको जाने वाला है। आपको दिख रहा होगा व्यू वंस करके, बस एक ही बार ये व्यू होगा, उसके बाद वो हट जाएगा, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर था ये वाला, तो फीचर मुझे बहुत पसंद आया था। उसके बाद दोस्तों जो फिफ्थ बताने वाला हूँ वो है ऑडियो के लेके। पहले क्या होता था, अगर आप किसी को वॉइस मैसेज भेजते थे तो सिंपली अगर आप वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करते थे डायरेक्ट सेंड हो जाता था, आप उसको प्रीव्यू नहीं सुन सकते थे। बट अब नया ऑप्शन दे दिया गया, अब जब भी आप यहाँ पर यूज़ करेंगे तो आप प्रीव्यू भी सुन सकते हैं और उसके आपको वेव्स भी दिखेंगे। यहाँ पर आपको पॉज स्टॉप करने का भी ऑप्शन रहेगा और वहाँ पर डिलीट करने का ऑप्शन रहेगा। पहले क्या होता था, सिर्फ आप वहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते थे और डायरेक्ट भेज देते थे, आप उसको लिसन नहीं कर सकते। जैसे कि मैंने यहाँ पर इसको पॉज करा, अब मुझे यहाँ पर सुनने को भी मिलेगा। अगर मेरे को लगता है कि मैंने गलत कुछ बोल दिया या फिर गलत सही नहीं हुआ तो आप उसको यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं और चाहे तो दोबारा से उसको सेंड भी कर सकते हैं। तो ये फीचर भी मुझे सबसे बेस्ट लगा था। उसके बाद दोस्तों जो सिक्स बताने वाला हूँ वो है अक्राइव मोड को लेके। दोस्तों अक्राइव मोड को वहाँ पर बहुत ही शानदार अपडेट कर दी गई। आप देख रहे होंगे जैसे टॉप पे आपको अक्राइव मोड दिख रहा होगा। पहले क्या होता था, अक्राइव मोड का ऑप्शन सबसे नीचे आता था, लास्ट चैट में होता था, बट अब उसको टॉप में कर दिया गया है। यहाँ पर पहले क्या होता था, अगर अक्राइव चैट में अगर आपने किसी चैट को डाल दिया है, अगर उसके बाद भी कोई उस पर नोटिफिकेशन आती है या फिर मैसेज आते हैं तो वो आपको वापस नॉर्मल चैट में आता था। बट अब ऐसा नहीं होता, चाहे उसमें कितने भी मैसेज आ जाएं वो आपको नॉर्मल चैट में नहीं आएगा और उसकी नोटिफिकेशन भी आपको परेशान नहीं करेगी, मतलब उसकी कोई नोटिफिकेशन भी नहीं आएगी कि उस पर कोई मैसेज आया। सिंपली आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ क्लिक करना है, यहाँ पर जाना है आर्काइव चैट में और वो आर्काइव चैट में चली जाएगी, आपको दिख रहा होगा। और जितने भी वहाँ पर अनरीड मैसेज होंगे उस चैट में वहाँ पर आपको हाईलाइट होके दिख जाएगा। लाइक जैसे पाँच मेरे यहाँ पर दिख रहे होंगे तो आपको वहाँ पर हाईलाइट होके दिख जाएगा। तो ये वाला फीचर भी बहुत ही कमाल का फीचर था। जो सिक्स बताने वाला हूँ दोस्तों वो भी बहुत ही कमाल का है। अब यहाँ पर दोस्तों पहले क्या होता था, व्हाट्सएप की जो चैट्स होती थी वो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड होती थी। बट अगर जो व्हाट्सएप की अगर बैकअप लेते थे लाइक गूगल ड्राइव पे या फिर आई क्लाउड पे, वो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड नहीं होता था, उसको कोई भी एक्सेस कर सकता था। बट वहाँ पर भी उन्होंने एंड टू एंड इनक्रिप्टेड कर दिया है कि ताकि वो भी आपकी प्राइवेसी बनी रहे, आप वहाँ पर अपने बैकअप को भी एंड टू एंड इनक्रिप्टेड कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पे जाना होना है, यहाँ चैट में जाना है। चैट में जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे चैट बैकअप में जाएंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा end to end encrypted backup का। तो यहाँ पर जो भी आपका डेटा रहेगा एंड टू एंड इनक्रिप्टेड रहने वाला और फुल सिक्योर्ड रहने वाला है। आप चाहते हैं कि अगर इस ऑप्शन को पूरी तरह से यूज़ करना तो उसके लिए मैंने डेडिकेटेड एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं जो सेवन्थ बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही कमाल का फीचर है। मेरी नज़र में तो सभी कमाल के आप बोल रहे होंगे, मैं तो सभी बोल रहा हूँ, मेरे नज़र में तो सभी कमाल के फीचर है। उसके बाद दोस्तों जो बताने वाला हूँ यहाँ पर रिपोर्ट का फीचर।
दोस्तों यहाँ पर अगर आपको लगता है कि किसी ने आपको कोई गलत मैसेज करा है या फिर गलत कुछ भी करा है तो आप सिंपल इसको रिपोर्ट कर सकते हैं, जो कि पहले ऑप्शन नहीं आता था। या हुआ है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे, रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं। रिपोर्ट करने के लिए आपको बस सिंपल रिपोर्ट पे क्लिक कर देना है और चाहें तो आप यहाँ पर ब्लॉक भी कर सकते हैं, जो कि पहले नहीं होता था इतना ईजिली, अब यहाँ पर उसको ईजिली कर दिया गया है। उसके बाद दोस्तों जो एट बताने वाला हूँ वो है वॉइस को लेके। अगर आपको किसी ने कोई वॉइस मैसेज भेजा और कोई बहुत सारा बड़ा उसने मैसेज भेज दिया, आप चाहते हैं उसको लिसन करना, बट उसको जितना बड़ा मैसेज होगा उतना सुनने में टाइम लगेगा, तो यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन दे दिया गया फास्ट फॉरवर्ड का। जब भी आप यहाँ प्ले करेंगे तो आपको यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड का ऑप्शन दे दिया गया ताकि आप जल्दी जल्दी उसको सुन ले, आपको ज़्यादा टाइम ना लगे। तो ये फीचर भी बहुत ही अच्छा दिया गया था। उसके बाद दोस्तों जो नाइन्थ बताने वाला हूँ वो भी कमाल का फीचर है, वो है अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, पहले अगर आपको किसी को किसी को भी नोटिफिकेशन को अगर म्यूट करना हो तो मैक्सिमम आप वन ईयर तक कर सकते थे, बट अब उसको लेटेस्ट अपडेट कर दिया गया है, वहाँ पर आप अब ऑलवेज तक कर सकते हैं, मतलब कि उसकी नोटिफिकेशन आपको ऑलवेज नहीं आने वाली या उसका कोई साउंड नहीं आने वाला। तो ये फीचर भी अच्छा दिया गया था यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों जो नाइन टेंथ बताने वाला हूँ, हो सकता है ये इलेवेंथ हो गया, एक आध एक्स्ट्रा बता दिया मैंने, जो कि अच्छा फीचर बोल सकते हैं। वहाँ पर होता क्या था दोस्तों, अगर आप किसी को फोटो या वीडियो सेंड करते हैं, वो आपने देखा होगा पहले क्या होता था, वो बहुत ही पुअर क्वालिटी में जाती थी या बोल सकते हैं बिल्कुल लो क्वालिटी में जाती थी। अब आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं ताकि आपकी जो फोटो या वीडियो जाए थोड़ी अच्छी क्वालिटी में जाए। काफ़ी हद तक तो फुल एच डी में नहीं जाती, पर फिर भी बहुत अच्छी क्वालिटी में चली जाती है ताकि उसकी फ़ोटो की ओरिजिनलिटी थोड़ी बहुत बनी रहे। उसके लिए आपको करना क्या करना होगा, स्टोरेज डाटा में जाना होगा। यहाँ पर फोटो क्वालिटी में करेंगे तो आप यहाँ पर बेस्ट क्वालिटी को सिलेक्ट कर देंगे तो ऑलवेज जो भी फोटो जाएगी वहाँ पर अच्छी क्वालिटी में या वीडियो जाएगी अच्छी क्वालिटी में जाएगी। दोस्तों उम्मीद है दोस्तों ये जो 10 मैंने फीचर बताया आपको ज़रूर ही मज़ा आया होगा। हो सकता है दोस्तों इसमें मैंने एक आध फीचर थोड़ा सा जल्दीबाजी में बता दिया, बट ये सारे फीचर मैंने प्रीवियस पहले पूरी वीडियोस में बताए, आप चाहें तो वहाँ पर मेरे वो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगी। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे आपको लाल बटन दिख रहा होगा उसको ज़रूर दबाएं, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू.